शिवाय नमस्तु हम्हम एक बात अपने जीवन में सदा उतार करें घर में अगर तुलसी का क्यारा है तो तुलसी महराणी हमें यह पता देती है कि हमारे घर में सुक आने वाला है कि दुखाने वाला जैसे शनी अपना प्रक्रोप दे रहा है या शनी उतर रहा है यह किसी से पूछने की जरुवत नहीं पड़ती अपने आप मालूम पड़ता कैसे शनी कथा अगर आपने से सुनी हो तो उसमें व्यक्टान आता है शनी कथा में पाओं की चपल बार बार टूट रही हो कमर से नीचे जो वस्त्र पहने हो वो फटर्य हो तो फट रहे हो कही पजामा है धोती ये अधिक बस्त्र है कपड़ें है आज वार बार तूट रही हो, गिस गई हो, बद्दी तूट रही हो, कुछ कर रही हो, और अगर कमर से नीचे जो बस्तर पहने हो, वो अपने आफट रहे हो, समझ ले जो, कि शनी, पाउं से प्रविश्च कर रहा, मतल्ब अपनी प्रखरता शनी दिखा रहा, किसी मंदिर में गए महाराज और वहाँ जाने पर चपल चली गए तो समझ लेना शनी की कूतरष्टी अब पढ़ना बन बन बना चलू हो इतना सुन्दर का है महाराज जूता चपल आज के जमाने में तो फेसन हो गई जाते हैं अरे पानी ले जा उसी योड से है रसोई घर में लोग चपल पेन कर जाते हैं जहां भगवान का बरशाद बन रहा है जहां पूड़ा निबास कर रही है और पूछत करें किचिन की चपल है तो माथे पे रख लो तो अपनी माँ को जरूर देखना है एक बार वो बूड़ी माँ किती बार किचिन में चपल पेन कर गई मुझे जरूर फोन करकर बताना बूड़ी माँ रसोई घर में आज भी बिना चपल के जाती है और बहुन की कहीं एडी नहीं फेट जाए ठंड नहीं बेट जाए इसलिए यह रसोई घर तक में चपल पेन कर जाता है सूर्य नरायन की कथा पढ़ना सनी महराज की कथा पढ़ना और गरून कुरान की कथा पढ़ना जिन दिन कथाओं का म्याक्षान करें उसको पढ़ना जरूर हो क्या लिखा है कि घर के अंदर जब चपल जाती है रोग बिमारी कष्ट तकलीप चाली हो जाती है तुमने चपल क्यों पेनी थंड नहीं बेड़ जाए रोग नहीं बेड़ जाए घर के अंदर उतना बढ़गया एक कालीन पिछा दो एक घरी पिछा दो मोटा संग इछा दो जिसपर तुम चलो जरूर में जरूर एक ज़ा हो कि काली यंपर भी सब्पल कर धो सक्कोर्टि के अके citizen सब्कार immediat priya आख जा देंगव और कौम anौगbu फिर पुंडल ओर नगीना क्या हरी नाम नहीं तो जीना क्या अभी भी सुधर जाओ रे अभी भी सुधर जाओ नी सुधरो तो सिधर जाओ रे या तो सुधरो नी तो सिधरो फोड़ा सुधरो रसोई घर में अन्पुना रहती है रसोई घर में शिम्हपुरान की कथा करती है जब भगवान शंकर को मा जगत जनी भोजन करा रही थी संकर जी ना बर मांगा था मनपूर्णा था ए अनपूर्णे तु मेरे घर के बच्चों का भरण को सण कर रही है इस मरत्यू लोक में जितने मनुष्य जनम लेते हैं ये मेरे पुत्र कहलाते है तो अनपूर्णा ने कहा चिंता मत करना भोले ना जिस जगह पर एक इस्त्री बेटी कन्या या गही की बहु या बूडी मा भोजन बनाएगी उस जगहापर में अनपूर्णा उसके शरीर में प्रविश करूँगी रसोई घर रसोई घर नहीं होगा वो मेरा और तुमारा मंदिर कह लाएगा अब मंदिर में चपल पहिंता भोजन का निर्मान करना इस रिष्टेता है एक आसन पड़क लो आप रसोई घर के अंदर जिस आसन पर खड़े हो कि आप भोजन बना लें मोटा सासन तक लो चपल की जरुवत ही नहीं और साथ या तीन कदम के अंदर चपल उतर जाना चाहिए घर के अंदर और उसके बाद अगर चपल अंदर प्रवेश कर रही है तो राहू के शनी के साथ प्रवेश करते हैं जिसके घर में बीमारी कभी पीछा नहीं छोड़ती शनी कथा सूरिक की कथा का सुमेंड करिए आ किसी ने जरूर कुछ ना कुछ ऐसा है इसमें घर में तकलीफ आए तुमने लगाया फिर सूखी फिर लगाया तुलसा महराणी बता देती है कि कश्ट है और जिस गमले की तुलसा घेर घमोर हो फलित हो आनंद में हो तो उस घर में फिर तुक नहीं आता सम्रद्धी की खु कर रहे हो उसे तुमारा एक संबंध होना चाहिए एक रिष्टेदारी होना चाहिए और उससे जब तुमारा कोई संबंध रहेगा उससे जब तुमारी कोई रिष्टेदारी रहेगी तो इस रिष्टेदारी में जैसे ही आपके प्रांट चूटे और चूटते से ही आप ज तुरंत प्रवेश्च हो जाए महारा भगवान से संबंदोना चाहिए लोग भगवान को सुबेरे से विज्ञाने बेटते हैं तो भगवान को बनी बनाई बात कहते हैं ये पाट कर लो, ये पाट कर लो, ये पाट कर लो, ये स्तूती कर लो, सारा बना बनाया, तुमने अपने दिल से कौन सी स्तूती गई, तुमने अपने दिल से कौन सा भगवान को निवेदन करा, कौन सा नमन करा, बस सुबेर उठना है, नहाना है, भगवान के सामने जाना है, भगवान को निलाना है कपड़े पिनाना अगरभत्ति लगाना है कि तुदा सा सा क्तर का भोगना है तने candles देव बिध्रता कर दो खुर्मा लेक कि ने से अी बादुसाइए लेकरें तो मत्री लेकर आगे एक ने लेकर आगे और भगाण को इ हुआ इतनी सी कर्षोडी में रग और उसली, से एक नधर्ड़ी में से양रा मुछनी सतर्फोर्मा परसो गुजिया का परसो पपड़िया का कोई डब्बें भराय रखें और एक लड़ू रोज लगा देगी इतना बड़ू तो पूछा इतना सा लड़ू और इतने सारे भगवान कैसे खाते होंगे तो क्यों भाव से हैं तो हमने का तुम भगवान को क्यों बहुत दुख है गुरू जी बहुत तकलीव इतनी तकलीव इतना कष्ट है जिसका वड़न नहीं इतना बड़ा परिवार इतना सपैसा आता है ς दakukan मैंने का भगवान भी भावस है जैसे तुम भाव से इतने सारे देो ताको इत्ता सा लड़ू देते हो भागवान भी तुमारे इतने बड़े परिवार में इतना से धन देता है भाव से निरमल मनसो महिपा जैसा करोगे वैसा भरोगे और इतनी चतूर माताय भोग भी लगाएगी घंटी भी हिलाएगी जल भी छोड़ेगी और तुरंत लड़ू उठाके बच्चों को भी बाट देगी पांच मिनिट में खाने दे भगवान को पांच मिनुट अच्छा संकर जी सोच रहे थे कि पहले गने जी खाले इसके वाद में ले लूँगा गने जी संकर भगवान ने पाया अधर ने जी सामें ने तो यहां पर यह देवी आहीं माता तो सौब दूर अभी खाती उधर जाए तो आदा एक गंटा लगे इसका तो आट लेए तो चार ने तो आट लेएं अभी लूट आए तो उस्ता ने तो लगेगा वो मालूम पड़े समीं ने जाने लेगा उन्त व्धाओं जिखाए तो इसका बहुत की लोटा लाई हो और तो तुछ वेद्य दिल के अरमासुमें की तो इसके भाव से तो शिर्जा रही दौत है उचिए तो ने तो भगवान से पूछा इतने प्रेम से विजा रही है तो में कैसा लगा और बहुत हो इसका भाव को है खोंग प्रेमसरी ज्हाने का प्रियास पर निवेदन आज एक नीयम बनाओ आज एक निवेदन करों एक नियम बनाना कि भगवान को केवल काम जैसा यूसमत करों कि सुवे से उठकर जैसे जाड़ो लगाना आए पोचा लगाना रोटी बनाना न उसितरा भघवान कि सेवा को भी लोगों ने काम जोड़ रखा कि इतनी वज़े ऊटकर मुझे जाना है मंदिल में बैटना अगरती लगाना दियावती लगाना इसनान कराना और लट्दू रखना मट्री लगाना आर्ती करना और लेकर यह भगवान को काम जैसा मत जोड़ो जैसे घर में कपड श्री शिवाय नमस्तु हम हम श्री शिवाय नमस्तु हम हम अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज एक लाइक बटन दबा दिजे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और अपनी दोस्तों के साथ शेयर कर दिजेए कि अलीज先ाफ जैसे को ज्राइब कर दिए मारा ये शो जारी शो regression हम हमारे शक लाइब को में हमारा ये जया बanızें हम स्थों के और आपको जो अपना वे साइब गूटतु हम बटन शेते हमाराब के अझा ज्लीजned क locks